जय हिंद। इस वीडियो में हम लोग TCS यानी कि Tata कंसल्टेंसी सर्विस कंपनी के बारे में बात करेंगे। यह कंपनी भारत के IT sector की दिग्गज कंपनी है और अभी दुनिया पर भी अपना राज करने के लिए तैयार है। इस कंपनी ने इस साल IBM को पछाड़कर दुनिया की second most valuable branded company का दर्जा हासिल किया है। जी, यह ब्रांड वैल्यू क्या होता है, कौन इसे जारी करता है, इस वीडियो में हम लोग इसके बारे में सीखेंगे। लेकिन आपको थोड़ा सा बता दूं कि यह वीडियो Share Market से थोड़ा हटके होने वाला है, लेकिन फिर भी इस वीडियो में आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा, तो वीडियो को पूरा देखिएगा। आइए वीडियो शुरू करते हैं। देखिए, ब्रांड फाइनेंस नाम की एक कंपनी है, यह अमेरिका की कंपनी है। यह हर एक साल दुनिया की मोस्ट valuable ब्रांडेड कंपनियों के एक लिस्ट जारी करती है। यह ब्रांड वैल्यू क्या होता है इसके बारे में आप थोड़ा सा समझिए। ब्रांड वैल्यू का मतलब सिर्फ मार्केट कैपिटलाइजेशन से नहीं होता है। ब्रांड वैल्यू मतलब कि कंपनी सोशली कितना वेलफेयर है, सामाजिक स्तर पर वो कितना जुड़ी हुई कंपनी है। जैसे मान लीजिए आपको मुकेश अंबानी की जो कंपनी है, गौतम अडानी की कंपनी है और Tata की जो कंपनी है, इनमें से किसी कंपनी को चुनना हो तो बहुत से लोग Tata को प्रीफर करेंगे, क्योंकि Tata जो कंपनी है सामाजिक स्तर पर जुड़ी हुई कंपनी है। तो आप समझ रहे होंगे कि ये ब्रांड वैल्यू क्या होता है। अब समझिए, ब्रांड फाइनेंस कंपनी ने इस साल जो लिस्ट जारी की है उसमें 25 कंपनियों को चुना है, यानी कि 25 कंपनियों की जो ब्रांड वैल्यू के हिसाब से सबसे बड़े कंपनी है। और इस 25 कंपनियों में से 6 कंपनियां सिर्फ भारत की है। जी, 25 में से 6 कंपनियां सिर्फ भारत की, और उसमें भी देखेंगे तो टॉप 5 में दो कंपनियां भारत की हैं। इस 6 में से दो कंपनियां टॉप 5 में भी आ चुकी हैं। अब हम लोग समझते हैं कि ब्रांड फाइनेंस ने इस साल जो रैंकिंग जारी की है 25 कंपनियों की, उसमें से शुरुआती 4-5 कंपनियां कौन-कौन सी हैं। तो देखिए, सबसे एक नंबर पर जो कंपनी है उसका नाम है accenture. accenture कंपनी का हेडक्वार्टर आयरलैंड में है और इसका जो ब्रांड वैल्यू है 36 बिलियन यूएस डॉलर है। यह ब्रांड वैल्यू लिखा हुआ है, मार्केट कैपिटलाइजेशन नहीं है। ब्रांड वैल्यू इसका है 36 बिलियन डॉलर। और जो सेकंड नंबर पर कंपनी है उस वो है TCS, हमारी TCS. इसका ब्रांड वैल्यू है 16.9 बिलियन डॉलर, तकरीबन 20 बिलियन यूएस डॉलर इसको मानकर चल सकते हैं। पिछले साल सेकंड नंबर पर IBM हुआ करता था, लेकिन इस साल TCS ने उसको मात दे दिया है। तीसरे नंबर पर बात करें तो तीसरे नंबर पर हमारा infosys है। infosys का ब्रांड वैल्यू 12.8 बिलियन यूएस डॉलर है। और चौथे नंबर पर है IBM। IBM का ब्रांड वैल्यू 10 बिलियन यूएस डॉलर है। ब्रांड वैल्यू के हिसाब से चौथे नंबर पर है IBM। इसके रैंकिंग में गिरावट के पीछे मुख्य वजह यह है कि इस साल IBM के रेवेन्यू में भी गिरावट आया है, तकरीबन उन्नीस बिलियन डॉलर का गिरावट आया है IBM में। इसी कारण इसके ब्रांड वैल्यू में भी कमी आया है। अब बात करते हैं कि छः कंपनियों में से बाकी और कौन-कौन कंपनियां हैं जो इस लिस्ट में ब्रांड वैल्यू के लिस्ट में शामिल है। तो देखिए, अदर्स इंडियन कंपनी बात करें तो विप्रो है, विप्रो सातवें नंबर पर है। इसके अलावा hcl technology है, hcl technology आठवें नंबर पर है। और टेक महिंद्रा है, टेक महिंद्रा पंद्रहवीं नंबर पर है। तो आपने देखा कि ब्रांड वैल्यू के लिहाज से टॉप 25 कंपनियों में से 6 कंपनियां भारत की हैं। यह हम सभी भारतीयों के लिए खुशी और गर्व की बात है। पिछले 10-15 वर्षों में भारत की IT sector में काफ़ी बदलाव आए हैं और यह बदलाव सिर्फ कंपनियों की बदौलत नहीं है, नहीं आए हैं, उसमें भारत के लोग, भारत की सरकारों का भी योगदान है, पिछली सरकारों का भी योगदान है। उन्होंने अपने अपने हिसाब से सेक्टर को, इस सेक्टर को आगे बढ़ने में काफ़ी मदद की है। थोड़ा सा उसके बारे में आपको समझाता हूँ।
जो सरकारों का कंट्रीब्यूशन रहा है आईटी सेक्टर को आगे बढ़ाने में, उसमें ट्रेड बैरियर्स को ख़त्म करना, आपने आपको पता है उन्नीस सौ इक्यानवे में मनमोहन सिंह की सरकार थी, उन्होंने लिबरलाइजेशन पॉलिसी को लाया तो थोड़ा सा व्यापार करना इस देश में आसान हुआ। इसके अलावा सरकारों ने इम्पोर्ट ड्यूटी को भी कम किया और स्पेशल मोदी जी की जब सरकार आई तो उन्होंने स्पेशल इकोनॉमिक जोन भी बनाया व्यापार करने के लिए। तो अब जो आईटी सेक्टर इतने आगे बढ़ गए हैं तो थोड़ा सा समझिए कि आईटी सेक्टर का भारत में, भारत के जीडीपी में कितना योगदान है। तो उन्नीस सौ अंठानवे में सिर्फ एक पॉइंट दो प्रतिशत था, लेकिन वहीं अगर आज की बात करें तो आज 10% योगदान है आईटी सेक्टर का हमारे देश के जीडीपी में। अब यहाँ दो हज़ार उन्नीस लिखा हुआ है क्योंकि यह दो हज़ार उन्नीस का डाटा है, उसके मुताबिक मैं आपको बता रहा हूँ आईटी सेक्टर का योगदान आज भारत के जीडीपी में 10% तक बढ़ गया है। तो ये अच्छी बात है और इससे यह भी लगता है कि आईटी सेक्टर की जितनी कंपनियां ग्रो कर रही हैं और जो हम देख भी रहे हैं। तो उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी, मैं जो बताना चाह रहा था आपको समझ में आया होगा। अगर मन में कोई सवाल है तो हमसे पूछिए। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तो तब तक धन्यवाद, शुक्रिया।